हेलो बच्चो आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल पर स्वागत है जो भी बच्चे हमारे यूट्यूब चैनल को पहली बार देख रहे हैं कृपया हमारे यूट्यूब चैनल को लाइक, शेर और सब्सक्राइब करना ना भूलें ताकि आपको आने वाले समय में भी एजुकेशन से सम्बंदित हर प्रकार के अपडेट मिलते रहें बचो यहां पर मैं चैप्टर वन परियावर्ण जिसका नाम है यह लेसन SST 7th क्लास का है और यह जोग्रफी से 7th क्लास की जोग्रफी का लेसन है तो शुरू करते हैं बचो परियावर्ण क्या है इसमें यह बताया गया है और परियावर्ण के क्या-क्या लाब है और परियावर्ण के दूशीत होने पर हमें क्या-क्या नुकसान उठाने पड़ सकते हैं वो सब बातों का जिकर हम इन पुरे लेसन के दोरान करेंगे लंबी छुटियों के बाद जब रवी स्कूल जा रहा था तब उसने देखा कि उसके स्कूल के निकट के खेल के मैदान में खुदाई हो रही थी वही एक मैदान उनके खेलने के लिए वहाँ पर था लोगों ने बताया कि वहाँ अनेक फ्लैटों वाली एक बड़ी इमारत बने गी जब रवी को समझ में आया कि मुलायम घास गेंदे के फूल एम तितलियों वाला विशाल मैदान अब हमेशा के लिए नश्ट हो चुका है तो उसकी आँखों से आंसु चलकने लगे उसने यह बात अपने सहपाथी को बताई सुभह की सबह में परधान चारे ने भी बहुत उदासी से कहा देखो कैसे हमारा परियावर्ण बदल रहा है कक्षा में पहुचकर रवी ने शिक्षक से पूछा परियावर्ण क्या है जो कुछ भी आप हमारे आसपास देखते हो शिक्षक ने बताया तो बच्चों परियावरण क्या है यह एक लाइन में ही कवर हो जाता है जब रभी ने स्वाल पुछा कि परियावरण क्या है तब शिक्षक ने उत्तर दिया जो भी हमारे आसपास हम देखते हैं वो परियावरण है तो बच्चों परियावरण में हर जो भी चीज आपके पा हो या फिर वह मैनमेड हो हम उसको परियावर्ण के अंदर काउंट करते हैं रवी कहने लगा इसका हर्थ है स्कूल भवन मेज कक्षा में कुर्सी रखी है यहां तक कि खुला मैदान सडक कुडा करकट मेरे दोस्त ये सभी परियावर्ण की अंग हैं हां शिक्षक ने कहा लेक मानम ने किया है जैसे सडक कार किताबे कपड़े आधी अब दो दो छात्र मिलकर कारे कीजिए अपने निकट बैटे सहपाटी के साथ मिलकर प्राकृतिक यो मानुद्वारा निर्मित वस्तों की सूची बनाईए आपके आसपास जो भी चिज्जे हैं उसमें प्राकृतिक द्वारा कौन सी बनाई गई है और मनुष्य द्वारा कौन सी बनाई गई है उनके एक अलग-अलग आपको लिष्ट त्यार करनी चाहिए इ इसमें क्या-क्या डिफरेंस है। रवी, परमजीत, जेसी, मुस्तफा, आशा सभी यह सूची बनाने के लिए उत्सुक थे। इकबाल ने पुछा हमारा परियावरन क्यों बदल रहा है। शिक्षक ने उत्तर दिया। ऐसा हमारी जुरूरतों के कारण होता है। यह दिन परत बेल्डिंगे इमारते बना बनाकर उसको काफी नुकसान पहुंचा दिया है। अब हम डिसकस करेंगे कि मैनमेड जो परियावरन है वो कौन सा है और जो प्राकृतिक द्वारा बनाए गया है वो कौन सा है। तो आप देख लिए बच्चो आपके सामने एक चित्र है आपक समारते, सडके, समारक, उद्ध्योग इस प्रकार कुछ चीजे मुनुश्य द्वारा बनाई गई और कुछ चीजे प्राकृतिक द्वारा पहले से ही बनाई जा चुकी थी। इसलिए हम प्राकृतिक परियावरन में परिवर्तन करते हैं और कभी-कभी उसे नश्ट भी कर देते हैं। उपर के वारतलाप से आप समझ गई होंगे कि किसी भी जीवित प्राणी के चारों और पाए जाने वाले स्थान वस्तुएं एवं प्राकृतिक को परियावरन कहते हैं। मानव की प्रस्प्रक्रियाएं उनकी गतिविध्या और उनके द्वारा की गई रचनाय समलित हैं। अब बच्चों यहां पर शब्द उत्पत्ति लिखा है कॉर्णर पे तो शब्द उत्पत्ति परियावरन यानि इन्वायर्मेंट जिसको हम इंगलीज में इन्वायर्मे कि आज़ पास की चीज्जे हैं हम उनको परियावरन बुलाते हैं। अब बात करते हैं प्राकृतिक परियावरन की भूमी, जल, वायू, पेड, पोधे एवं जीव, जंत, मिलकर प्राकृतिक परियावरन बनाते हैं। जो पहले से ही ब्ना हुआ है उसको हम प्राकृतिक परियावन कहते हैं स्थल मंडल है, जल मंडल है, वायू मंडल है, जेू मंडल है इन से आप पहले से ही प्रीचित होंगे आएए अब हम इनके संब्द में कुछ और तत्यों की जानकारी प्रापत करते हैं प्रित्वी की ठोस प्रपटी या कठोर उपरी पर्त को स्थलमंडल कहते हैं जो हमारी जमीन होती है उसपर जो मट्टी की लेर होती है उनको हम स्थलमंडल कहते हैं चत्टानों एवं खुनीजों से बनी होती है एवं मिट्टी की पतली परस्थे ढखा होता है। यहई पहाड, पठार, मैदान, घाटी, आदी, वीभिन, स्थलाक्रीतियों, दौरा वीशम ध्रातल होता है। ये स्थलाक्रितिया महादीपों के अलावा महासागर की स्थाय पर भी पाई जाती है। स्थलमंडल वह शेत्र है जो हमें वन, क्रिशी, मानो बस्तियों के लिए भूमी, पश्वों के चिराने के लिए घास थान, वैखनीज संपदा का एक विसेश स्तोत्र है। जो स्थलमंडल वह है, जहां पर हम रहते हैं हमारे आसपास का जो स्ट्रक्चर है, हम उसे स्थलमंडल गुलाते हैं। अब बात कर लेते हैं जल के शेत्र की जल के शेत्र को जल मंडल कहते हैं जहां पर समुद्र है नदिया है नाले है तालाब है यह जल के स्टोत्र है नदी जील समुद्र महसागर आदी विभिन जलाश्यों से मिलकर बनता है यह सभी प्राणियों के लिए आवश्चक है क्योंक अब बात करते हैं वायू मंडल की जो हमारे आसपास गैसों का एक वायू होती है हमारे पास oxygen, carbon dioxide वगएरा तो उसको हम वायू मंडल की संग्या देते हैं प्रिथवी का गुर्थवा कर्षन बल अपने चारों और के वायू मंडल को थामे रखता है वह सूरे की जुलसने वाली गर्मी एवं हानी कारक किर्णों से हमारी रक्षा भी करता है वाईयू मंडल में कई परकार की गैस धूलकन जलवाश्प उपस्तित होते हैं वाईयू मंडल में परिवर्तन होने से मोशम एवम जल वाईयू में परिवर्तन होता है जब वाईयू मंडल में परिवर्तन होता है तब ही वर्षा आदी होते हैं पादम एवं जीव जन्तु मिलकर जयव मंडल बनाते हैं, संजीव संसार का निर्मान करते हैं, यह प्रिथ्यू का वह सकीर्ण शेत्र है, जहां स्थल, जल और वायू मिलकर जीवन की संभव बनाते हैं, जब बात आती है जयव मंडल की, तो जयव मंडल का तब ही जयव मंडल संभव है, जब वायू मंडल, स्थल मंडल और जल मंडल, यह तिन्नों उपस्थित हों तब ही वहाँ पर जीवन की संभवना हो सकती है, परितंत्र, रवी की कक्षा के एक NCC कैंप में जेसी ने अश्रे से कहा कितनी मुशलाधार वर्षा हो रही है, इससे मुझे अपना केरल याद आ गया, अब यहाँ पर केरल जेसी ने केरल की बात की तो इसे पता चलता है कि जेसी केरला की है और वहाँ मुस्लाधार बरसांत होती है तुम सबने आकर देखना चाहिए कि कैसे हरे भरे खेतों एवं नारियल के बादानों में लागतार बारिश होती है तब ही जैसनमेर के रहने वाले हीरा ने अस्चेरेस कहा हमारे यहां बर्शा नहीं होती हमारे यहां तो दूर दूर तक कीकर यों रेत ही नजराती है लेकिन वहां उट भी तो मिलते हैं रवी ने कहा जैसनमेर लगर राजस्थान में है और वह है रेगिस्तानी एरिया है इसलिए वहां पर वर्शात नहीं होती केवल रेत और कांटे जार जाडियां वहां पर पाई जाती है हीरा ने कहा उट तो मिलेंगे ही जब तूम हमारे रेगिस्तान में आओगे तो तुम्हें सांप चिबकली और अने कीट भी देखने को मिलेंगे रवी हैरत में पड़ गया विभीन स्तानों पर पाई जाने वाले जीव जन्तू वनस्पती एवं लोगों के रहन सहन के तरीके कितने भीन क्यूं है क्या सभी का एक दूसरे के सास्थ संबंध है बिल्कुल बहुत संबंध है शिक्षक ने कहा सभी पेड़ पोधे जीव जन्तू एवं मानों अपने आसपास के परियावर्ण पर आश्रित होते है वो एक दूसरे के पर डिपेंड होते है प्राईवे एक दूसरे पर आश्रित भी है जीवधारियों का आपसी एवं अपने आसपास के परियावन के बीच का संबंध ही परितंत्र का निर्मान करता है कि वो एक दूसरे की जुरूरत होती है उन्हें और वो एक दूसरे का कहीं न कहीं परत्यक्ष तोर पर मदद करते हैं अधिक वर्षावाले वन घास, रेगिस्तान, पर्वत, जील, नदी, महसागर एवं छोटे से ताल का भी एक परितंत्र होता है क्या आपको लगता है कि जिस पार्क में रवी एवं उसके मित्र खेलते थे वह भी एक परितंत्र बनाता है मानविया परियावरण, अब बात करते हैं मानव के परियावरण की जो मानव द्वारा बनाया गया है अभी तक हम पड़ रहे थे जो प्राकृतिक ने पहले से परियावरण बना रख़ा है मानव अपने परियावन के साथ प्राक्रितिक क्लिया करता है और उसमें अपनी अवश्यक्तिक के अनुसार परिवर्तन करता है प्रारंभिक मानव ने स्वयम को प्राक्रितिक के अनुरूप बना लिया था उनका जीवन सरल था और आसपास की प्राकृतिक ने भी उनकी आवश्रक्ताईं पूरी हो जाती थी जो पुराचिनकाल के लोग थे वो ज़्यादा छेडखानी वनों के साथ नहीं करते थे मानव ने प्रियवन के उप्योग और उसके प्रिवर्तन करने के कई तरीके सीख लिये उसने फसल हुआई पशुपाले स्थाई जीवन जीना सीख लिया पहिये का विशकार अवशक्ता से अधिक अनुप जाया गया वस्तू विन्य पद्ति का विकास हुआ यहाँ पर वस्तू विन्य पद्ति है कि एक चीज के बदले आप दूसरी चीज उससे ले सकते हैं अनाज के बदले आप कुछ समान ले सकते हैं तो यह है वस्तू विन्य की पद्ति है वैपार अरंभ हुआ और वानिज्य का विकास हुआ उद्ध्योगिक क्रांती में से बड़े-बड़े पैमाने पर उत्पादन आरंभ हो गया परिवहन तेज गती से प्रारंभ हुआ सूचना क्रांती ने पूरे विश्व में संचार, सहज और दुरुत हो गया क्या आप जानते हैं कि गर्मी में रसीला तरबुज एवं सर्दी में भुनी हुई मुम्फली खाना क्यों उपसंद करते हैं प्राकृतिक एवं मानविया परियावरण के भी सही संतूरन होना अवश्चक है मानों को परियावरण के साथ समरस्ता से रहने एवं उसका उपयोग सीखना चाहिए रवी के कक्षा में मिजरुम के एक लड़की है नूरी वह अक्सर अपने स्थान की हरियाली की बात करती रहती है कि मिजरुम जो है काफी हरा बरा है खेल का मैदान नश्ट होने के कारण रवी की उदासी देखकर नूरी ने उसे आने वाली चुटियों में अपने घर मिजरुम आने को कहा कि तुम मिजरुम आना रवी ने शिक्षक ने सभी बच्चों से कहा कि चुटियों में वे जिन जिन स्थानों पर जाएंगे दिया क्या क्या चीजे है पहाड है नदिया है नाले है अब मनुष्या ने परियावन से छेड़ चाड़ कहां की है उन्होंने परियावन में जैसे पहले बहुत जंगल हुआ करते थे अपनी अव्शक्ता के अनसार उन्होंने जंगलों को काट दिया और परियावन से काफी छेड़ छाड़ भी की है तो बच्चो ये मैक्सिमा आपका चैप्टर कवर हो चुका है अब इसके जो कोश्चन रहते हैं परितंत्र क्या है प्राकृत क्रियावन से आप क्या समझते हैं ये मैं आपकी जो next व आपके सभी कोश्चन मैक्सिमा निकल कर आ जाएंगे बच्चो हर परकार के एजुकेशन के अपडेट से जुड़ने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को लाइक शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूले धन्यवाद